नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हो आप लोग? अब मैं आपके आपके लिए लेक्चर लेकर आया हूँ, लेक्चर थर्टी वन रिकर्सिव फ़ंक्शन और Memoization के ऊपर। तो बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं कि रिकर्सिव फ़ंक्शन चीज़ है क्या। तो सबसे पहले हम अगर हम आगे देखें यहाँ पर, तो रिकर्जन है क्या? Let's understand recursion first. Recursion क्या है? एक प्रोसेस है, राइट, एक प्रोसेस है डिफाइन करना खुद को, something in terms of itself, खुद के टर्म्स में करना। और एक फ़िज़िकल एग्जांपल अगर हम देखें कि भाई दो मिरर्स हमारे आसपास एक दूसरे के सामने हैं और मैं यहाँ पर आके खड़ा हो गया और रवि देखा ये ऐसे करके मैं खड़ा हो गया, तो मैं खुद को दोनों में अपना प्रतिबिंब देखूँगा, अपनी रिफ्लेक्शन देखूँगा और वो रिफ्लेक्शन इनफाइनाइट होगी। तो वो आपका होगा रिफ्लेक्शन, आपका रिकर्सिवली काम कर रहा है। तो ये रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल हो गया रिकर्जन का। तो रिकर्सिव फ़ंक्शन होता क्या है कि भाई ये फ़ंक्शन है, इसको मैंने यहाँ पर कॉल किया और ये फ़ंक्शन खुद को कॉल कर रहा है बार बार, और जो भी है जैसे तीन डॉट मैंने यहाँ बना रखे हैं, इसका मतलब हो गया कि भाई कोई भी स्टेटमेंट हो सकती है, उसका मुझे मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ पर कोई भी हमारा ये फ़ंक्शन खुद को कॉल कर रहा है। फ़ंक्शन के अंदर ही फ़ंक्शन कॉल है और बाहर फ़ंक्शन कॉल तो है ही जिससे पहली बार स्टार्ट हो रहा है। तो हमारे पास ये चीज़ आ गई, इसके अंग्रेजी लिखी हुई है कि हमें पता है कि फ़ंक्शन दूसरे फ़ंक्शन कॉल कर सकता है और ये भी पॉसिबल है कि जो फ़ंक्शन है मेरा खुद को कॉल भी कर सकता है। इस तरह के कॉन्स्ट्रक्ट को हम कहते हैं रिकर्सिव फ़ंक्शन। तो ये सीधी सीधी बात यहाँ पर दे रखी है, आगे और एग्जांपल्स आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा। तो ये हिंदी में आपके लिए तर्जुमा करके लेकर आया मैं कि फ़ंक्शन को उसी फ़ंक्शन के अंदर एक स्पेसिफाइड कंडीशन, जिस स्पेसिफाइड कंडीशन को हम कहते हैं बेस कंडीशन के तक कॉल करने को ही रिकर्सिव फ़ंक्शन कहते हैं। और इस प्रोसेस को, ये जो प्रोसेस बता रहे हैं, ये काम को हम क्या कहते हैं, रिकर्जन कहते हैं। तो ये देखिए हिंदी में आपके लिए लेकर आया हूँ। फिर आपके लिए लेकर आया हूँ कि भाई इसके जो एप्लीकेशंस हैं, इसकी जो यूजेज हैं वो क्या क्या है। भाई आपका ट्री स्ट्रक्चर बनाने के लिए इस्तेमाल हो सकता है, फाइल डायरेक्टरीज के लिए इस्तेमाल हो सकता है कि भाई किस फाइल डायरेक्टरी के अंदर फाइल्स कितनी हैं, डायरेक्टरीज कितनी हैं, उनको रीड करने के लिए काम आता है यहाँ पर कि उसकी सब डायरेक्टरी होंगी या और, और फाइल्स होंगी, हमें इस बारे में नहीं पता, हमें हमें नहीं मालूम होता है कि एक डायरेक्टरी के अंदर सभी फाइल्स होंगी या सब डायरेक्टरीज होंगी, और उसके अंदर और भी सब डायरेक्टरीज हमारी और हो सकती है। और तीसरा एप्लीकेशन जो इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण आती है वो आती है डेटा को सॉर्ट करने में, कि डेटा के सॉर्टिंग जो एल्गोरिथम आप लगाते हैं, चाहे आप इंसर्शन सॉर्ट लगाएं, आप सिलेक्शन सॉर्ट लगाएं, बबल सॉर्ट लगाएं, जितनी सॉर्टिंग आप लगा रहे हैं एक्चुअल में आप एक रिकर्सिव फ़ंक्शन का इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर काम करेगा। तो रिकर्जन मेरा वहाँ भी यूज़ किया जा सकता है। तो ये तो हो गई मेरी एप्लीकेशंस।
और रिकर्सिव फ़ंक्शन होता क्या है, वो भी आपको मैंने बताया है। अब आगे सीधा हम एग्जांपल देखते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे सिंपल सा फैक्टोरियल का एग्जांपल है हमारे सामने, राइट, कि भाई ये फैक्टोरियल मेरा वही अपना x है, राइट, हमने x input किया, यहाँ नम लिया, x के लिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर थ्री है, तो ये जाएगा यहाँ पर थ्री में, राइट, यहाँ पर गया और जैसे ये थ्री गया इसके बाद हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो ये three three into two factorial हो गया, क्योंकि टू इंटू वन भी आएगा अगेन, क्योंकि ये टू होगा, दोबारा से फ़ंक्शन कॉल होगा टू के लिए, तो ये फ़ंक्शन खुद को कॉल कर रहा है, ये यहाँ पर आके फिर खुद को कॉल करेगा आगे दोबारा। तो ये हो गया मेरा रिकर्सिव फ़ंक्शन। इसको और अच्छे से हम आगे समझेंगे अभी। देखिए अब यही अगेन चीज़ मैंने कर दिया, यहाँ पर मैंने कर दिया फैक्टोरियल थ्री से कॉल कर रहा हूँ मैं इसको यहाँ पर, राइट, और मैंने कहा भाई थ्री से कॉल किया, फिर थ्री आ गया, ये क्या हो गया एन माइनस वन, एन की वैल्यू क्या थी थ्री, एन माइनस वन क्या हुआ टू, तो थ्री माइनस वन टू। तो जैसे ही हुआ इसके बाद यहाँ पर गया, यहाँ जाके सीधा इसने उठाया इसको अगेन, देखा चेक किया कि भाई टू मेरा वन के बराबर है, भाई तो नहीं है, एल्स में जाएगा, एल्स में जाएगा टू, यहाँ पर आ गया वन, अगेन माइनस वन हो गया, फिर यहाँ जाएगा अगेन, तो क्योंकि दोबारा फ़ंक्शन कॉल हुआ है यहाँ पर, तो तीन बार कॉल हो रहा है, एक बार यहाँ कॉल हुआ, दूसरी बार कॉल हुआ, फिर से कॉल हुआ, फिर से कॉल होगा, देखेगा वन मेरा बराबर है कि नहीं, हाँ जी वन मेरा बराबर है इससे, तो रिटर्न कर दिया, रिटर्न करके यहाँ पर आएगा, क्योंकि जहाँ से कॉल किया वहीं पर रिटर्न होगा, तो वहाँ रिटर्न हो गया। इसके बाद ये वैल्यू मेरी बनी वन, ये मेरा क्या बना टू, तो टू इंटू वन कितना हो गया टू, टू यहाँ पर जाएगा, two into two, two into one equal to two, ये रिटर्न हो गया। ये रिटर्न होने के बाद ये थ्री से मल्टीप्लाई होगा, थ्री से मल्टीप्लाई होकर वापस यहाँ जाएगा और यहाँ पे मेरे पास अगेन वो चीज़ दोबारा एग्जीक्यूट हो गई तो आ जाएगा। तो मेरे पास रिटर्न क्या आ गया यहाँ पर, एक्स के लिए क्या आ गया यहाँ पर मेरी सिक्स, तो ये मेरा हो गया थ्री फैक्टोरियल, राइट। तो यहाँ पे एक चीज़ आप, और ये कुछ अंग्रेजी मैंने आपके सामने लिखी हुई है यहाँ पर, ये आप देख सकते हो कि भाई यहाँ पे बेस कंडीशन की बात हो रही है। तो बेस कंडीशन क्या है यहाँ पर, ये रहा, this is my base condition, ये मेरी बेस कंडीशन जो रोकेगी, जिसे मैं स्पेसिफाइड कंडीशन के नाम पे आपको हिंदी वाले टेक्स्ट में भी आपको ने बताया था। तो ये रोकेगा कि मेरा ये रिकर्शन चलेगा तो कब तक चलेगा, किस कंडीशन तक चलेगा, कब वो नियम और शर्तें लागू होंगी, या कब तक वो रुकेगा, कब वो समाप्त होगा। तो ये बात आ गई आपके बेसिक से बेस कंडीशन की बात आ गई। और हर रिकर्सिव फ़ंक्शन में अनिवार्य है कि उसके पास एक बेस कंडीशन होनी ज़रूरी है। अगर नहीं, ऐसा नहीं किया तो मेरा फ़ंक्शन खुद को कॉल करता रह जाएगा, निरंतर बार इन्फिनाइट टाइम्स कॉल करता रहेगा, वो तो रोकना है ना। तो इसी बात को पाइथन जानता है और पाइथन इंटरप्रेटर ने अपना लिमिट सेट कर दिया है रिकर्जन्स के लिए, जिससे कि इन्फिनाइट रिकर्जन्स ना हो, जिससे कि स्टैक ओवरफ्लो ना हो। स्टैक ओवरफ्लो का मतलब हो गया मेमोरी का ओवरफ्लो ना हो, और बाय डिफ़ॉल्ट जो रिकर्जन है डेप्थ की जो मैक्सिमम डेप्थ ऑफ़ रिकर्जन है या लिमिट है, वो थाउज़ेंड होती है। It is before versions 3.10 तो 3.10 से पहले आने वाले जितने वर्जन है पाइथन के, उन सब में हज़ार लिमिट है। और 1026 पाइथन 3.10 या उसके बाद है। और इस तरह की एक एरर को हम कहते हैं रिकर्जन एरर। अभी आपको दिखाता हूँ कैसे एरर आ रही है। लो जी, दिखा दिया आपके सामने। ये मेरा फ़ंक्शन है, ये मेरा कॉल कर रहा हूँ मैं रिकर्सर नाम का। ये इसको कॉल किया, इसके बाद ये कॉल हुआ, उसके बाद ये खुद को कॉल कर रहा है, ये कॉल किए जा रहा है, किए जा रहा है, ये लूप की तरह चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। मतलब रिकर्सर कहता है मैं खुद ही को कॉल करूँगा, मैं अपने आप में काफ़ी हूँ, तो अपने में काफ़ी तो भैया खुद को कॉल करे जा। कॉल किया जी, तो ये देखिए ट्रेस बैक, ट्रेस बैक का मतलब क्या होता है, एरर को ट्रेस करिए कि भाई कहाँ से एरर आ रही है और किस नाम की एरर है। तो पाइथन आपको पूरा ब्यौरा देता है एरर के अंदर भी। यहाँ पर वो पूरा एरर का ब्यौरा देगा कि भाई जो लाइन नंबर फोर को पहले रन किया, इसके बाद आके मतलब सबसे पहली बार में तो यहाँ से क्या किया, ये रिकर्सर हुआ, ये हुआ, ये हुआ, इसके बाद लाइन नंबर फोर पे चला गया। कैसे सोचा कि यार चलो मेरा काम खत्म हो गया, वो कहता नहीं, उसको वापस याद आया कि भाई लाइन नंबर टू पे दोबारा रिकर्सर कॉल किया गया है, तो पहले बार लाइन नंबर फोर तक गया, वो कहता नहीं भाई साहब लाइन नंबर टू पे भी आओ, आप वापस आओ, इस पे आओ, फिर लाइन टू पे आया, फिर अगेन फिर लाइन टू पे आया, इतने बार। तो रिकर्सर मेरा चार बार चला। उसके बाद इसने क्या कहा कि जो प्रीवियस लाइन है मेरा वो 1022 बार और चला। ये जो प्रीवियस लाइन है ये वाली, ये 1022 टाइम्स और चला। तो भाई इसका मतलब क्या हो गया 1026। और अगर हम इसको अगर हटा दे, ये लाइन नंबर फोर वाला को नहीं रखे, तो 1025 भी मेरा आंसर सही हो सकता है, क्योंकि लाइन नंबर टू वाले को ये एग्जीक्यूट करा था और उसने कहा प्रीवियस लाइन जो रिपीट हुई है मेरी 1022 बार और हुई है। तो ये मेरा जो आउटपुट आया है, जो रिकर्जन एरर आई है और जिसने लिखा है कि मैक्सिमम रिकर्जन डेप्थ एक्सीडेड, तो ये जो एरर आपकी जो आ रही है ये एक हज़ार बाईस मोर टाइम्स का, ये पाइथन 3.10.1 इससे मैंने रन किया हुआ है। और इससे पहले के जो आपके जो पाइथन के वर्जन हैं उनमें ये कुछ इस तरह से आएगा, बार बार आएगा, लेकिन यहाँ पर जो नंबर होगा वो नंबर होगा आपका 996, राइट। तो पाइथन के 3.8 है, 3.7 है, 3.6 है, 3.4 है, 3.9 है, इन सब में 996 का जिक्र आएगा। और उसके बाद 3.10 अगर आप कर रहे हैं तो उन सब में आएगा 1022 यहाँ पर लिखा होगा। ये हो गया रिकर्जन डेप्थ। तो यहाँ तक तो कहानी रही मेरी पहले हाफ, मतलब रिकर्जन की कहानी यहाँ पे मेरी समाप्त होती है। अब जो टॉपिक आपके पास आएगा जो मैं आपको बताऊंगा वो आएगा Memoization का। अब Memoization भला क्या है तो समझने का प्रयास करते हैं। तो Memoization चीज़ है क्या कि भाई Memoization जो है पाइथन में वो ऑप्टिमाइज करता है फ़ंक्शन को बाय कैशिंग इट्स आउटपुट। उसके आउटपुट को कैश में सेव करेगा फॉर फ्यूचर यूज़। अगर कोई ऐसा फ़ंक्शन आपने बनाया है जो कोई वैल्यू कैलकुलेट करके दे रहा है, राइट, तो उस वैल्यू को वो अपने कैश में सेव कर लेगा और नेक्स्ट टाइम अगर यूज़र उसी फ़ंक्शन को दोबारा चलाने का प्रयास करेगा तो पाइथन क्या करेगा, उस फ़ंक्शन को दोबारा ना चला के उस कैशे में जो स्टोर्ड वैल्यू है उसी को उठा के वापस दे देगा। तो चूँकि हर बार वो फ़ंक्शन सेम वैल्यू दे रहा है, इसलिए पाइथन ने क्या किया, उस वैल्यू को सेव करके अपने पास कैशे में स्टोर करके रख लिया। एक कैशे डिक्शनरी मेंटेन होगी इसके लिए हमेशा। तो हर फ़ंक्शन एक मेमोइज होता है, जब मेमोइज जब कर दिया जाता है तो उसकी जो कैलकुलेशन है वो पहली बार होती है हमेशा, और उसके बाद जितनी बार भी उसको कॉल किया जाता है, जितनी बार भी उसका इस्तेमाल किया जाता है, उस समय वो रिट्रीव जो उसकी जो वैल्यू जो होगी वो रिट्रीव कहाँ से होगी, कैशे से होगी, कैशे से निकाल जाएगी कि हर बार वो पूरा जमघट काम नहीं करेगा, राइट। कहते हैं कि बार बार वो बड़े काम ना करो, एक बार कर दो उसके बाद रिपीट करते रहो, राइट। तो रिपीट क्या करना है, उसकी जो वैल्यू को रिपीट करना है, उसकी वैल्यू को उठाना है बार बार कैशे से, जितनी बार भी यूज़र मांगे। तो ये जो Memoization जो टेक्निक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़बरदस्त है। किस मामले में, कॉम्पिटिशनली एक्सपेंसिव कोड्स के मामले में। तो मैं आपको कॉम्पिटिशनली एक्सपेंसिव कोड में आपको दिखाता हूँ कैसा होता है। तो यहाँ पर मेरे पास ये नम है, यहाँ मेरे पास है नम, राइट। इस नम के अंदर ये आपका फिबोनाची सीक्वेंस का जनरेट कर रहा हूँ ज़ीरो और वन, और देखिए यहाँ पर Fibonacci fib num minus one, fib num minus two. यहाँ पे हो क्या रहा है कि भाई एक ही फ़ंक्शन है जो मेरा इसको कॉल कर रहा है और ये भी मेरा रिकर्जन कर रहा है। तो रिकर्जन का कॉन्सेप्ट आ गया था इसके अंदर। तो Memoization तब इस्तेमाल ज़्यादा होता है जब मेरा एक फ़ंक्शन के अंदर डबल रिकर्जन है, डबल रिकर्जन है। अब आप सोचिए ना, एक रिकर्जन ही इतनी लंबी काफ़ी देर तक चलता है, तो डबल रिकर्जन तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन खा जाएगा, बहुत ज़्यादा कंप्यूटर का वक्त बर्बाद करेगा, उसकी मेमोरी बर्बाद करेगा, वो उसको बिजी रखेगा पूरी तरह। तो भाई इस तरह का जो कोड है मेरा वो कॉम्पिटिशनली एक्सपेंसिव है, मतलब कंप्यूटर की भाषा में वो बहुत ही महँगा है, महँगा साबित हो रहा है। वो कहते हैं मैं इसके लिए लगा रहूँगा, बहुत ज़्यादा महँगा होगा, बहुत ज़्यादा एफर्ट करना पड़ा इसको सॉल्व करने के लिए। तो ये हो गया कॉम्पिटिशनली एक्सपेंसिव कोड। अब इस कोड को मेमोइज करना है, मेमोइज का मतलब कि उसके आउटपुट को एक इसको चलाना है, एक बार आउटपुट कैलकुलेट होगा और उसको रख लेना है कैशे के अंदर। जैसे ही कैशे में स्टोर हो गया, अगली बार जब यूज़र इसको चलाएगा दोबारा तो फिर से वो मेहनत नहीं करेगा पाइथन, वो कहेगा ऑलरेडी इसका आउटपुट सेव्ड है, ये आउटपुट दिखा दो यूज़र को।
सीधी सी बात करेगा। तो वो हो गया मेमोइज करना। तो देखते कैसे होता है। ये दो प्रकार से होता है। दो प्रकार कौन कौन सी है? डेकोरेटर है और function tools L R U cache है। L R U means least recently used. ये एल आर यू आपने ऑपरेटिंग सिस्टम में कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम के अंदर। तो वही एल आर यू जो टेक्निक है वो मेरी यहाँ पर लग रही है। तो डेकोरेटर की जो कहानी है मेरी, डेकोरेटर की कहानी हम बाद में अलग से देखेंगे। देखिए मैं आपको यहाँ बता भी देता हूँ डेकोरेटर्स होते क्या है, कुछ इस प्रकार से होता है। डेकोरेटर एक तरह का फ़ंक्शन है, एक कोड स्निपेट में यहाँ पर जो दे रखा है कि कैशे का इस्तेमाल किया जा रहा है। देखिए यहाँ पर देखिए कैशे एक डिक्शनरी है, ये क्या बन रहा है, एक एम्प्टी डिक्शनरी बन रही है। हमेशा ध्यान रखना ये सेट नहीं बन रहा, ये डिक्शनरी बन रही है हमेशा। तो इनर जो आर्गुमेंट होगा वो चेक करेगा इनर के अंदर कि आर्गुमेंट अगर कैशे में नहीं है तो कैशे में भर दो उसको, फ़ंक्शन का जो आउटपुट जो आ रहा है वो कैशे में भर दो और उसके बाद रिटर्न कर दो और इनर को भी रिटर्न कर दो। ये हो गया फ़ंक्शन मेमोइज होना कि ये मेमोइज फिब जो है ये फ़ंक्शन को कॉल कर रहा है और उस फ़ंक्शन की जो वैल्यू कैलकुलेट हो रही है वो मेरी कैशे में सेव होते जा रही है। अगर वो कैशे में नहीं है तो नॉट इन है, अगर वो कैशे में नहीं है तो। यहाँ तक की जो हमने बात देखी डेकोरेटर्स की, ये डेकोरेटर की पूरी कहानी एक अलग से लेक्चर में आपको मैं बताऊंगा। यहाँ मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी आपके लिए मैंने लेक्चर प्रिपेयर कर रखा है जो कि आपको मैं आपकी तरफ ज़रूर आएगा ए के टू के द्वारा, तो वहाँ तक थोड़ा इंतजार कर लीजिए। इसकी कहानी हम अगले उसमें प्रकरण में पढ़ेंगे, अगले जो लेक्चर जो आएंगे डेकोरेटर में हम उसका कहानी देखेंगे। राइट, हम बात करते हैं अब एल आर ओ कैशे के अंदर बात करते हैं। तो ये हमारा बिल्ट इन डेकोरेटर है और कहते हैं ये कैशे डिक्शनरी है हमारे यहाँ पर, राइट। इन कॉन्टेक्स्ट है, मतलब एक डिक्शनरी जो कॉन्टेक्स्ट सेव कर रही है, जो वैल्यू है जो फ़ंक्शन से बनी है वो उसको सेव करके रख रही है। और उसमें क्या करा, देखिए क्या करा है, it saves the return value of the function. The context क्या हुआ इसके अंदर, हमारा कॉन्टेक्स्ट क्या हुआ, जो फ़ंक्शन हम मेमोइज करना चाह रहे हैं उसकी, उसको पहली बार कैलकुलेट करेगा, कैलकुलेट करने के बाद उसकी वैल्यू को कैशे में सेव करेगा और वो कैशे मेरा डिक्शनरी के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो जो फ़ंक्शन ऐसा कर रहा है उस फ़ंक्शन को हम क्या कहते हैं, मेमोइज होना कहते हैं। तो हर एक डेकोरेटेड फ़ंक्शन, डेकोरेटेड लग रहा है ना, उसका खुद का अपना कैशे डिक्शनरी होनी ज़रूरी है, ठीक है, वो हमेशा होती है, will have its own cache dictionary. अब इसका सीधा एक एग्जांपल देखते हैं, बहुत हमने थ्योरेटिकल देख लिया, एग्जाम्पल बहुत ही सीधे साधा सा है, राइट। यहाँ पे मैं आपको कुछ डिफरेंट दिख रहा होगा इस एग्जाम्पल के अंदर कि भाई टाइमेट नाम का एक मैं मॉड्यूल कॉल कर रहा हूँ, टाइमेट। उस टाइमेट के अंदर हमारे पास टाइमेट नाम का ही एक फ़ंक्शन भी है जो एक आ, उस प्रोग्राम को, इस फ़ंक्शन को एग्जीक्यूट करने में कितना वक्त लग रहा है वो मुझे बताएगा। और मैंने इसको कहा कि भाई फिब थर्टी तो फिबोनाकी वाला जो नंबर है तो थर्टी नंबर्स तक आप इसको फिबोनाकी नंबर या सीरीज सीक्वेंस जनरेट करें। और मैंने कहा कि ग्लोबल जो भी ग्लोबल वेरिएबल्स है, अगर अवेलेबल है तो अपना आप ले ले, नहीं तो कोई बात नहीं, ये बाय डिफॉल्ट मैंने सेट कर दिया। और नंबर इक्वल टू वन मतलब एक बार ही चलाए। तो या तो मैं इसको मैं तीन बार चलाता तो तीन बार कर, करने का अगर नंबर इक्वल टू थ्री करता तो ये मुझे एवरेज देता, ये एवरेज देता मुझे। अगर मैं नंबर इक्वल टू थ्री करूंगा तो मेरे ये तीन बार चलाएगा, उसका एवरेज देगा, लेकिन मुझे हर बार एक ही चलाना है और अलग अलग बार चलाना है, राइट। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तीन बार चलाया इसको, और तीन बार चलाने का सिला क्या हुआ, पहली बार चलाया तो मेरा आउटपुट आया point four three eight five. ये किसमें दे रहा है भैया, देखो यहाँ लिखा हुआ है सेकंड्स में दे रहा है। जो टाइमेट जो फंक्शन है वो आंसर किसमें कर रहा है, सेकंड्स में कर रहा है। तो पहली बार आउटपुट किसने कितने में दिया इसने मुझे, point four three eight five seconds. दूसरी बार चलाया तो क्या आउटपुट दिया, point four four zero eight, और तीसरी बार चलाया तो point four three nine one. अब यहाँ तीन स्टेटमेंट के बजाय अगर एक स्टेटमेंट में नंबर इक्वल टू थ्री कर देता तो मेरे पास एवरेज कुछ इस प्रकार ही आता, पॉइंट फोर फोर आता सेकेंड्स। भाई आपको लग रहा है बहुत ही जल्दी कर दिया, लग रहा है ना, लग रहा है ना बहुत जल्दी कर दिया, बहुत फास्ट है ये। बिल्कुल फास्ट नहीं है ये। एक ये हज़ार हो गया, दस हज़ार हो गया, एक लाख, दस लाख, राइट। तो ये दस लाख गुना स्लो है ये। आप पूछो कैसे, ये दस लाख गुना स्लो कैसे भरा है, मतलब टेन टू पावर सिक्स और भी है। इवन मैं आपको कह सकता हूँ कि हज़ार गुना और ज़्यादा ये स्लो होगा। इसमें आप दस लाख के अंदर आप तीन ज़ीरो और जोड़ दो, एक ज़ीरो और जोड़ दिया, फी हो गया आपका एक करोड़, ठीक है, फिर सौ करोड़, राइट, कुछ इस प्रकार हज़ार करोड़। तो हज़ार करोड़ करोड़ गुना मतलब, या फिर मैं कह सकता हूँ one billion, one billion time slow है भैया, वन बिलियन टाइम स्लो है ये। अबे कैसे भाई? भाई आपका सिस्टम गीगाहर्ट्ज में होता है ना, जो स्पीड लिखी होती है, गीगाहर्ट्ज का मतलब क्या हो गया, टेन पर नाइन हर्ट्स। ये तो मेरी फ्रीक्वेंसी है। तो एक इंस्ट्रक्शन को सॉल्व होने में कितना समय लग रहा है, डिवाइड बाय वन फ्रीक्वेंसी का रेसिप्रोकल ले लो, वन बाय फ्रीक्वेंसी कितना आएगा टाइम, तो कितना लग रहा है एक को सॉल्व होने में कितना टाइम लग रहा है, वन नैनो सेकेंड। अगर एक इंस्ट्रक्शन एक सॉल्व होने में मेरा वन नैनो सेकेंड लग रहा है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, राइट। चलो मैं मान के चलो ये दस लाइंस है, तो एक लाइन को सॉल्व करने में टाइम लग रहा है एक नैनो सेकेंड अप्रॉक्सीमेटली। तो दस लाइन को सॉल्व करने में कितना टाइम लगेगा, दस नैनो सेकेंड।
मैक्सिमम इतना होना चाहिए। तो अगर मैंने थर्टी से एक बार किया तो यहाँ तक आया, दस दस लाइन सॉल्व होने में इतना टाइम लग रहा है, सोचिए। कॉम्पिटिशनली एक्सपेंसिव कोड है ये कि दस नैनो सेकेंड लगना चाहिए था, वहाँ कितना लग रहा है? Point four three eight five seconds. Average देखिए पॉइंट फोर फोर सेकेंड का टाइम लग रहा है। चलिए मैं इसको भी हटा दूँ, इन तीन स्टेटमेंट को हटा दूँ मैं। वैसे अगर देखूँ तो कितने में टाइम लगेगा? यहाँ मेरा कितना तीन स्टेटमेंट हट गई और फिर थर्टी में अगर एक्स्ट्रा जोड़ दूँ कॉल करने के लिए तो कितनी लाइन लग गई यहाँ पर मेरी? ये एक एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठवीं लाइन ये हो गई। तो फिर फिर भी हमारा टाइम लगा अप्रॉक्सीमेटली मेरा एट नैनो सेकेंड और लगेगा। अगर टेन ये ना लेके चलूँ तो तो आठ नैनो सेकेंड लगेगा। तो आठ नैनो सेकेंड लगना चाहिए, टाइम कितना लग रहा है? Point four three eight five. ओ भैया बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो इसको सॉल्व कैसे किया जाए अब? किसके द्वारा सॉल्व किया जाए? मैंने लगा दिया क्या? एल आर कैशे लगा दिया। देखिए ये कैशे बनाया, ये कैशे बनाया, ये डेकोरेटर के द्वारा कर रहा हूँ। देखिए ये डेकोरेटर है, राइट। डेकोरेटर का जो कोड मैंने दे रखा था वो एग्जैक्टली यूज़ कर लिया और ये मेरा फिबोनाची का कोड है। उसके बाद मैंने क्या कर दिया, मेमोइज फिब में किसको कॉल, किसको भेज दिया, पैरामीटर भेज दिया, किसको, इस फ़ंक्शन को इस फ़ंक्शन के अंदर ऐसे पैरामीटर पास कर दिया। तो आप ये भी कह सकते हो कि जो डेकोरेटर होता है वो भी मेरा हायर ऑर्डर फ़ंक्शन है। तो डेकोरेटर फ़ंक्शन जो मेरा है हायर ऑर्डर फ़ंक्शन, क्योंकि फ़ंक्शन के अंदर फ़ंक्शन एक आर्गुमेंट बन के आ रहा है। तो अगेन मैंने वही सेम कोड रखा, बस उसके ऊपर मैंने ये कर दिया और टाइम it निकाल रहा हूँ मैं तीस थर्टी तक की सीक्वेंस को जनरेट करने का। तो अब देखिए डेकोरेटर से कितना फ़र्क पड़ रहा है। देखिए यहाँ पर कितना आ रहा था, point four three eight five पहले बार रन किया, यहाँ कितना आया point four three six two, कम लगा time, point four four zero eight, यहाँ आया point four three eight seven, यहाँ था point four three nine one, यहाँ point four three six nine, right. तो यहाँ तक और फर्क पड़ गया। तो जो टाइम फ़ंक्शन है मेरा अगेन सेकेंड्स में कैलकुलेट कर कर रहा है, I am sorry. तो डेकोरेटर ने मेरा थोड़ा समय बचाया है, राइट। कैशे में स्टोर करने के लिए तो हर बार कैलकुलेट नहीं कर रहा, तो मेरा वक्त कम लेगा। अगर मैं एलआरओ कैशे का इस्तेमाल करूं तो, तो यहाँ एट द रेट लगता है। मैंने क्या कहा था, डेकोरेटर का इस्तेमाल ही हो रहा है, तो ये मेरा अलग टाइप का डेकोरेटर है एल आर अंडरस्कोर कैशे। तो मैक्स साइज मैंने यहाँ पे दे दिया 150, क्योंकि थर्टी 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 पे तीन बार कर रहा हूँ, तो भाई मैक्सिमम मेरा 150 तक की जो कैशे है वो सेव करके रख रहा है, कि डेढ़ सौ वैल्यूज तक सेव करके रखेगा। तो अगेन मैंने इसको कॉल किया, अगेन चलाया मैंने और यहाँ पर मैंने इसको चला दिया सीधा। मैंने at the rate function tools L R underscore cache, बस ये एक, एक लाइन लिख दी मैंने बस, राइट, जस्ट सिंगल एक लाइन लिख दी मैंने और मैंने बाकी सब कुछ सेम रखा। मुझे ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ी, मुझे सिर्फ ये लाइन लिखनी है एल कैशे के केस में। और अब देखिए आउटपुट क्या आएगा।
क्या आ रहा है? Two point seven four in ten power minus five two point seven four in ten power minus five कितना हो गया ये? वन पॉइंट से दूसरी बार जो रन किया, देखिए और समय कम लगा, तीसरी बार और समय कम लगा, तो जो सबसे कम समय लगा मेरा 1.699, ऑलमोस्ट बराबर ही रहे दोनों। या मैं इसको ऐसे कर दूं 1.70 in ten power minus five, या ten power minus six, one point seven in ten power minus six, ये लगा टाइम। कितना समय लग रहा है हमारा? माइक्रो सेकेंड नहीं लग रहा, 1.7 माइक्रो सेकेंड नहीं लग रहा, सॉरी, है ना। तो नैनो सेकेंड में था वो, उसमें सेकेंड्स में निकल रहा था पॉइंट फोर फोर सेकेंड्स था वो, ये क्या निकल रहा है 1.7 माइक्रो सेकेंड। कितना फास्ट हो गया आप सोचिए। एक कॉम्पिटिशनली एक्सपेंसिव कोड मेरा 30 पे चलाया, एक बार चलाया तो मेरा एंड में जो आया, देखिए पहले था 2.7 समथिंग टेन पर माइनस फाइव है, तो मैं क्या कह सकता हूँ इसका, अगर मुझे टेन पर माइनस सिक्स अगर करना है तो टेन मल्टीप्लाई करूँगा, तो ये पहली बार जो समय लिया वो 27 माइक्रो सेकेंड लिया, दूसरी बार चलाया सीधा गिर गया 1.7 माइक्रो सेकेंड, और तीसरी बार 1.69 माइक्रो सेकेंड। तो पहली बार जब चलाया तो कैलकुलेट करने में उसको थोड़ा वक्त लगा, चूंकि फंक्शन मेमोइज था तो उसका आउटपुट सेव कर लिया कैश के अंदर, और अगली उसके बाद जो सब चलाया तो काफ़ी कम वक्त लगा। तो हर बार मेरा अराउंड सेम वक्त लगेगा। ये मेरा पहले मेमोरी से जा रहा था, अब मेरा कैशे से जा रहा है, तो कैशे ज़्यादा फास्ट होती है, ये आपको क्लियरली यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। और ये कैशे जो है मेरा एल कैशे है, लीस्ट रिसेंटली यूज्ड। तो इंपोर्ट फंक टूल्स करना होगा, इंपोर्ट टाइमेट करना होगा, और ये स्टेटमेंट में लिखने होंगे, बाकी सब कुछ मेरा सेम रहा। तो ये था मेरा क्या था, ये फंक्शन टूल्स का इस्तेमाल कर रहा हूँ, फंक टूल्स का इस्तेमाल कर रहा हूँ एल आर यू कैशे के लिए। और ये क्या है, डेकोरेटर है। ये क्या कर रहा हूँ मैं, मेमोइज कर रहा हूँ। तो पहली बार जब मैंने फंक्शन जो कॉम्पिटिशनली एक्सपेंसिव कोड है मेरा यहाँ पर, राइट, तीस बार तीस तक की लेंथ के लिए मैं रन करना चाह रहा हूँ, तो पहली बार समय लिया 27 माइक्रोसेकेंड, उसके बाद समय लेगा सीधा 1.7 माइक्रोसेकेंड, और उसके बाद हमारा वक्त ले रहा है 1.69 माइक्रोसेकेंड का। तो आप देखिए कितना फ़र्क पड़ गया। अभी तक हमारा जो आउटपुट आ रहा था वो कुछ इस प्रकार आ रहा था। ये भी मेरा आप देखिए, ये point four three six two, ये सारा एट सिक्स टू है, एट सेवन है, सिक्स नाइन है, ये ऑलमोस्ट मेरा जो जा रहा है पॉइंट फोर फोर तक जा रहा है, तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पता लगा। तो जो मेरा डेकोरेटर का नॉर्मल इस्तेमाल करें तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पता लग रहा, लेकिन मेरा अगर यहाँ इस्तेमाल हुआ एल आर ओ कैशे का तो मेरा यहाँ पर मेरा 1.7 point seven into ten power minus six seconds means 1.7 micro second तक का इस्तेमाल हो रहा है। और आपके जो सिस्टम की गति है वो नैनो सेकेंड्स में होती है, जहाँ वो वन बिलियन टाइम स्लोअर था, यहाँ पे माइक्रो और इसमें कितना फ़र्क है? हज़ार का फ़र्क है। तो सिर्फ़ हज़ार गुना स्लो हुआ, बजाय वो वन बिलियन टाइम स्लो होने के। तो सिस्टम आपका कितना इंप्रूव हुआ? ये टेन पर पहले वन बिलियन टाइम्स मेरा स्लो था तो टेन पर नाइन टाइम स्लो था। अब मेरा टेन पर थ्री टाइम स्लो है तो इसका अंदर कितना फ़र्क पड़ा मेरा? फास्ट कितना सिस्टम मेरा? टेन पर सिक्स टाइम फास्ट हुआ मेरा। टेन पर सिक्स का मतलब क्या हो गया? दस लाख गुना सिस्टम फास्ट हो गया। आप समझ रहे हैं बात को कि एक कोड जिसको एग्जीक्यूट होने में पॉइंट फोर फोर सेकेंड लग रहा है, अब वो समय कितना ले रहा है? एवरेज 1.7 माइक्रोसेकंड। इसका मतलब 10 लाख गुना सिस्टम फास्ट हो गया आपका। जितना समय पाइथन को लग रहा है सॉल्व करने में 10 लाख गुना वो फास्ट हो गया और उसने जल्दी रिज़ल्ट दे दिया, बहुत ही कम समय में रिज़ल्ट दे दिया। तो ये मेरा इसका हुआ फ़ंक्शन Memoization का। तो बहुत बहुत शुक्रिया, अभी तक आप लोगों ने रिकर्सिव फ़ंक्शन के बारे में जाना और Memoization के बारे में जाना, तो आई थिंक मेरे एग्जांपल्स पर्याप्त होंगे, नहीं तो जी एफ जी और वेबसाइट्स पे सब पड़े हुए हैं, आप वहाँ से निकाल सकते हैं। और कमेंट सेक्शन में नीचे ज़रूर बताना। पहले तो भाई पहला काम ही कर दो, आपको लेक्चर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दो और चैनल को कर दो सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दो और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा लेक्चर, और अगर कोई आपके पास सुझाव है तो ज़रूर देना। थैंक यू, नमस्कार।